Bombay press में आपका स्वागत है। आज हम आए हैं अबू हाशिम जी के उधर, जो कि समाजवादी के प्रेसिडेंट है, कई सालों से SAMAJ WADI PARTY से जुड़े हुए हैं। आज हम बात करेंगे जो सात साल की बच्ची का बलात्कार और मर्डर किया गया है, उस टॉपिक में बात करेंगे। आखिर में जानेंगे कि हाशिम जी जो है क्या बताना चाहेंगे। हाशिम जी, Bombay press में आपका स्वागत है। जैसा कि सात साल की बच्ची लॉकडाउन के वक्त जो है तकरीबन अठारह से बीस दिन से गायब थी और एफआईआर भी इस बारे में दर्ज किया गया था, लेकिन बच्ची का कोई पता नहीं चला। फिर बच्ची जो है वो टुकड़ों में पाई गई। इस बारे में क्या बताना चाहोगे?
नहीं, देखिए, ये तो बहुत ही अफसोस की बात है और इतना घिनौना काम तो मुझे लगता है कोई जानवर भी नहीं कर सकता। ऐसे लोगों को तो फांसी की सज़ा से कम सज़ा नहीं होना चाहिए। हमारे मुल्क का कानून कमज़ोर है, इसके, इसका फ़ायदा उठाकर लोग करते हैं। आज एफ आई आर होता है, आदमी पकड़ा जाता है, जेल में जाता है, पाँच साल, आठ साल, पंद्रह साल केस चलता है। ऐसे केसेस में छः महीने के अंदर फैसला होना चाहिए और अगर ये फैसला सही हो जाए, इसमें स्पीडी कोर्ट और स्पेशल पीपी अगर हो जाए तो मुझे लगता है कि एक ये ऐसे गुनाह कम हो जाएँगे। आप जाइए अरब कंट्रीज़ में, आप इस तरह की चीज़ों में खुलेआम उनको जो है फांसी दी जाती है, तो लोग दुनिया जो कहती है कि ये बहुत ही दकियानुसी वाला कानून है, ऐसे कानून ख़त्म करना चाहिए। मैं कहता हूँ कि ऐसे केसेस में ऐसे ही कानून लागू होना चाहिए कि तुरंत सज़ा मिले, और ऐसे जानवरों को तो खैर जिंदा रहने का कोई हक भी नहीं है।
हाँ, जैसा कि कहीं कमर्शियल लोग जो गाँव से आते हैं और उन्हें विदाउट एनी मतलब इससे जगह दे देते हैं रेंट के ऊपर, वहाँ पे चाहे दस आदमी रहे चाहे पंद्रह आदमी रहे, तो क्या ऐसे ही चलता रहेगा सब?
नहीं, देखिए, ये देश डेवलप कंट्री नहीं है और ऐसा है कि यही नहीं, दुनिया, पूरी दुनिया में लोग गांव से छोटी जगहों से बड़ी जगहों पे जाते हैं काम करने के लिए, जहां ज़्यादा लोगों को अवसर मिलता है काम का, बिजनेस का। अगर आप जाएंगे सऊदी अरब जाएंगे आप, तो सऊदी अरब में भी जद्दा में, रियाद में छोटे छोटे गाँव से लोग आकर वहाँ बिजनेस करते हैं। लेकिन कहीं भी कोई जाए, अगर इस देश का रहने वाला है तो, लेकिन कानून मजबूत होना चाहिए। अगर कानून मजबूत है, कानून का डर लोगों को है, रिश्वतखोरी पुलिस में ख़त्म हो जाना चाहिए। और अगर कोई पुलिस वाला ज़बरदस्ती किसी को पकड़ता है, उसके पर, उस पर ज़बरदस्त तरीके से कार्रवाई होना चाहिए। कहीं पुलिस वाला रिश्वत ले किसी छोड़ता है उस पर कार्रवाई होना चाहिए। अगर इन चीज़ों पर सख्ती के साथ कार्रवाई हो जाएगी तो मैं समझता हूँ कि ज़रूर क्राइम में कहीं ना कहीं कमी होगी। इसलिए इस्लामी कानून जो है ना, मैंने अभी कहूँगा कि मैं इस्लामी कानून यहाँ लागू कर दो तो लोग कहेंगे अबू आसिम ऐसी बात करते हैं। सच है, अगर आज हाथ काटने का कानून अरब में था तो कुछ लोगों का हाथ कटा तो दिखेगा, लेकिन ज़िंदगी भर ये लोग फिर जो हाथ कटा हुआ देखेगा ना, दोबारा उनकी हिम्मत नहीं पड़ेगी कि भाई इस तरह इस तरह काम करने के लिए। तो मैं इन सब चीज़ों के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि देश में कानून मजबूती के साथ अपना काम करना चाहिए, रिश्वतखोरी ख़त्म होना चाहिए, पुलिस डिपार्टमेंट में रिफॉर्म होना चाहिए और अच्छे लोगों को नौकरी में लेना चाहिए।
हाँ जैसा कि पुलिस का कहना है कि इसमें जो है एक आरोपी है और उनके घर वालों, परिवार वालों का कहना है कि इसमें और भी लोग जो है शामिल हो सकते हैं। तो आप क्या कहना चाहोगे इस बारे में?
नहीं, देखिए, पुलिस में मैं भी गया था पुलिस स्टेशन, मेरी बात हुई है, क्योंकि जो आरोपी भी है और जो बेचारा जो विक्टिम है, जो बच्ची क्या सब गरीब लोग हैं। ऐसा नहीं कि कोई बहुत पावरफुल है, बहुत पैसे दे के पुलिस को खरीद लेगा। रिश्वत का डर रहता है, लेकिन रिश्वत कौन देता है जिसमें बहुत पैसा होता है? ये तो सब फुटपाथ छाप लोग हैं। कोई खाना पकाने वाला है, कोई ऐसा है, गरीबी की रेखा से नीचे रहने वाले लोग मजबूर हैं सब। तो इन्होंने जो वहशी काम किया है, मुझे लगता है कि पुलिस ज़रूर इसमें इंक्वायरी करेगी। हम पहले से शक क्यों करें? घर वाले तो कह, घर वालों जिनकी बेटी मरी है उनको तो गुस्सा होगा, वो ज़रूर कहेंगे भाई एक नहीं इतने लोग थे, इनको फांसी दे दो, अभी मार दो। लेकिन कानून अपना काम करेगा। अब मुझे उम्मीद है कि भाई उसका इंट्रोगेशन हो रहा है और मुझे लगता है कोई सही दिमाग का आदमी इतना घिनौना काम तो कर ही नहीं सकता है। तो ज़रूर इंट्रोगेशन होगा और पकड़े जाएंगे और सज़ाएं लोगों को जल्दी अगर कोर्ट चलेगा, इस पर सरकार अगर स्पेशल पीपी देगी और स्पीडी कोर्ट चलेगा तो मुझे लगता है कि ज़रूर सज़ा होगी और सज़ा फांसी की ही होना चाहिए।
डोंगरी पुलिस स्टेशन सीनियर साहब बागड़ीकर साहब का कहना था कि फास्ट ट्रैक पे केस जो है चलाया जाएगा, तो आपको क्या लगता है कि इसमें कितनी सच्चाई होगी?
नहीं, देखिए, बागड़े साहब बेचारे क्या कर सकते हैं, ये होम मिनिस्ट्री का काम है, सरकार का काम है, उनको वो करना चाहिए। और मैं हम खुद जो है असेंबली में इन बातों को उठाएंगे कि ऐसे रेप के केसेस ऐसी जगहों पर इनको जो है बिल्कुल स्पीडी कोर्ट ही चलना, यही इसका हल है।
जैसे कि इनका भी यही कहना है कि स्पीडी कोर्ट के ऊपर ही इसका जल्द से जल्द फैसला होना चाहिए। अब देखना यह है कि फैसला जो है कब और कैसे होगा और कब इन्हें जो है इनके घर परिवार वालों को इंसाफ मिलेगा। Bombay press के साथ में अमजद पठान।
Bombay press को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए तेज़ ताज़ा खबरों के लिए।